दोस्तों इस गर्मी के मौसम में हमारा Google AdSense का पिन वरिविकेशन बाइप पोस्ट आ चुका है हमारे घर पे जो एड्रस आप अपने Google AdSense में फिल किये रहते हैं उसी एड्रस पे आपको यह डिलेवर कर दिया जाता है तो यह आपने कैसे अपलाई करना होता है इसको कैसे वर रहेगा तो वीडियो को स्टार्ट करते हैं है अधिया दोस्तों मेरा नाम है आउसी और आप देख रहें राज पोटेक चैनल इस वीडियो में आपको इस गूगल एडसेंस पीन वेरिफिकेशन को एप्लाई करके मैं आपको दिखाने वाला कि कैसे आपको इसे वेरिफाई कर अपने गूगल एडसेंस में तो गूगल एडसेंस पीन वेरिफिकेशन करने से पहले मैं आपको कुछ पॉइंट बता दिना चाहता हूं जब आप इसे अप्लाई करते हैं उसके बाद आपको दो से चार हफ्टे का वेट करना होता है उसी के बीच में आपको को स्ट मैं आ चुका था यहां पर हमें 11 दिन लग गए हैं अगर आपने अप्लाई किया और गूगल एडसेंस का पीन वेरिफिकेशन आपके घर पर नहीं पहुंचता है तो वहां पर फिर से इसे अप्लाई करना होता है चार वीक्स के बाद वहां पर आपको एप्लाई करने का आपको गूगल एडसेंस कुद आप आपकी इमेल आड़ी पे 6 पिन का वरिफिकेशन कोड आपको मेल कर देता है फिर आपको वहां से वरिफाई कर सकते हैं लेकिन वहां पर आपको जाज़ा टाइम देखने को लग सकता है आप कोशिश करिए आप अपने अड्रेस को सही से और मैं आपको करका दिखाने वाला हैं कि आपको इसे गूगल एडसेंस में बरिफिकेशन को कैसे वरिफाई करना है तो वीडियो को शुरू करते हैं तो वेडिए करने के लिए सबसे पहले आपको अपने गूगल एडसेnh में लॉगिन हो जाना है तो यहां पर हमने लúde कर लिया है नीचे आपको एक pop-up देखने को मिल जाता है जिसमें आपका लिखा हुआ है verify your billing address तो यहाँ पे आपको उसके नीचे एक date देखने को मिल जाता है जिस दिन आपने apply किया उस दिन का date आपको देखने को मिल जाएगा तो यहाँ पे हमने 30 August 2021 को apply किया था और यह हमें 11 सितंबर 2021 को मिल चुका है बाई पोस्ट तो यहां पे हमें 11 दिन लगे हैं इसे बाई पोस्ट आने में नीचे आपको एक verify का option देखने को मिल जाता है आपको उस पर verify वाले पे click कर देना है click करने के बाद आप से यहां पे pin मांगा जाता है enter your pin तो यहां पे आपको जो letter आपको मिला रहता है बाई पोस्ट उसमें आपको 6 digit का pin आपको देखने को मिल जाते हैं मैं आपको letter दिखा देना चाता हूँ तो आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से letter आपको देखने को मिलता है अंदर से तो जो pin आपका लिखा हुआ है 6 digit का उसे आपको यहां पे mention कर देना है औ आप केवल 3 बार enter कर सकते हैं अगर आप 3 बार गल्दी कर देते हैं तो आपको दिक्कत हो सकती है तो आप ध्यान से इस pin को fill करिएगा मैं आपको दिखा देना चाहता हूँ यहां पे मैंने अपने pin को mention कर दिया है उसके बार नीचे आपको submit को option मिल जाता है उस पे आपको click क कर दिया है click करने के बाद आप यहां पे देख सकते हैं your billing address has been verified अब यहां पे हमारा billing address verify हो चुका है अब यहां पे हमारा जो option आ रहा था वो चला गया है उपर की तरफ में आपको एक option देखने को मिल जा रहा होगा your payment are currently on hold because you have not verified your address तो यहां पे हम इसे refresh करके एक बाद देख सकते हैं हमारा option guide हो चुका है और यहां पे हमारा verification complete हो चुका है अब हमें केवल अपने bank को add करना है उस पर भी अगर आपको वीडियो चाहिए तो हम उस पर वीडियो बना देंगे आप हमें comment box में बताईएगा तो अगर आपको यह वीडियो helpful लगी हो तो आप हमारे चैनल क को subscribe कर लें बगल में दिएगा उस गंटी को भी दबा ले ताकि हम जैसे को न्यू वीडियो upload करेंगे उसकी notification आपको सबसे पहले मिल सगेगी तो मिलते आपसे एक नई वीडियो में तब तक के लिए जया हिंद वंदे मातरम